हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। गाइस आज का जो वीडियो है वो है Question & Answer के ऊपर बेस्ड है। मतलब जो क्वेश्चंस आप कमेंट में पूछते हो, जो एकदम जब सबसे मैक्सिमम क्वेश्चन पूछते हो, कॉमन क्वेश्चन है जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा डाउट है बच्चों का, तो वो क्वेश्चन क्या आंसर देने वाले हैं। लास्ट में ये भी बताएंगे कि मैक्सिमम जो कॉमन गलती है वो जो फर्स्ट राउंड में आप गलती कर चुके हो और सेकंड राउंड और second round and mop up round में वो गलती करने की संभावना बहुत ज़्यादा है, जो जो कि आप लोग कर रहे हो और बहुत लोग कर चुके हैं, ठीक है, तो वो भी बताएंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो के स्किप मत करना बिल्कुल भी, और थोड़ा सा टाइम निकाल के वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और इस वीडियो में मैक्सिमम जो आपके क्वेश्चन है, आपके मन जो मन में जो क्वेश्चन है, जो डाउट्स है, वो सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो गाइस तो गाइस क्वेश्चन पूछने के लिए आज मेरे साथ है मेरा बैचमेट।
हाय गाइस, मैं हूं Puneet Gautam, MBBS second prop student and मैं हूं आज आपके साथ और uh, हम दोनों मिलकर के आपके कुछ क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। आपकी जो भी क्वेरी हैं, कोई जो भी डाउट्स हैं, कमेंट सेक्शन में most of students common queries हैं जो कि पूछते हैं, उनको आज हम डिस्कस करेंगे।
तो बताइए पहला क्वेश्चन क्या है?
uh, पहला क्वेश्चन ये है कि choice filling की फ़ीस कितनी लगती है, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स का पूछना है कि choice filling में हमें कितनी फ़ी पे करनी।
देखो सेकंड राउंड में choice filling की फीस की बात करें तो अगर आप ओनली प्राइवेट कॉलेज फिल कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको एक लाख रुपए वहाँ पे पे करना होगा, ठीक है। और अगर ओनली आप गवर्नमेंट कॉलेज फिल कर रहे हैं तो टेन थाउजेंड रुपये फॉर अनरिजर्व कैटेगरी, मतलब जनरल कैटेगरी के लिए, और रिजर्व कैटेगरी के लिए पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। उसमें से ऐसा है जो S T S T candidates है उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। अब फिर बात आती है कि आ, कुछ लोग ऐसा है जो फर्स्ट राउंड में कुछ पेमेंट डीएमई पे कर चुके हैं तो वो रिड्यूस हो जाएगा। मतलब अगर हम अपने डीएमई पे फर्स्ट राउंड में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपये मान के चलिए आपने पे किया है हुआ है, तो सेकंड राउंड में वो आपको नहीं देना, मतलब सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपये आपको वहाँ पे choice filling के दौरान पे करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
सेकंड क्वेश्चन ये है कि जैसे अपग्रेड कराते हैं तो मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स तो first second round and mop up round में सब में ऑब्वियसली पार्टिसिपेट करते ही हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन सॉरी कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो कि फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड में पार्टी वो अपग्रेड नहीं करा पाते हैं, क्या वो डायरेक्टली mop up round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्या?
देखिए इसका मतलब ये है, मान लीजिए किसी को आ, किसी को फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज अलर्ट हुआ है और उसने अपग्रेड नहीं किया, अपग्रेड में नो नो कर दिया, आप ये पूछना चाह रहे हैं कि वो डायरेक्ट क्या mop up round में अपग्रेड करा सकता है क्या?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो बिल्कुल नहीं। अगर आप सेकेंड राउंड के लिए अपग्रेड में येस करते हैं फर्स्ट राउंड के बाद, फिर आपको सेकेंड राउंड में कोई कॉलेज अलर्ट होता है, मान लो उससे भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो, फिर आप वापस वहाँ पे mop up round के लिए वापस दोबारा अपग्रेड कर सकते हो, येस कर सकते हो आप, मतलब स्किप नहीं कर सकते।
और एक क्वेश्चन ये है कि अगर किसी ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया है फर्स्ट राउंड में तो क्या वो सेकंड राउंड में फ्रेशली रजिस्टर कर सकता है क्या?
हाँ, ये मोस्ट ऑफ कॉमन क्वेश्चन है, सब लोग यही पूछते हैं कि सर मेरा फर्स्ट राउंड में छूट गया, मैं रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाया, तो क्या मैं सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन कर सकता हूँ क्या? तो देखो, सेकंड राउंड में आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हो। हाँ, ये बात है कि आप mop up round में कर सकते हो। ये जो रजिस्ट्रेशन का लिंक है वापस mop up round के पहले ओपन हो जाएगा, आप तो mop up round के पहले आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो।
बहुत से लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि लाइक हाँ हमसे कोई गलती हो गई है तो उसके लिए एडिटिंग ऑप्शंस कब ओपन होते हैं, तो उसके बारे में क्या कहना है आप?
हाँ, तो ये भी मोस्ट ऑफ कॉमन क्वेश्चन है कि बहुत सारे लोगों का क्या होता है कि फर्स्ट राउंड में जब आप रजिस्ट्रेशन कर सकते करते हो तो जल्दी जल्दी जल्दीबाजी में कुछ कुछ गलती आपसे हो जाती है, तो क्या आप एडिट कर सकते हो क्या? तो इसके रिगार्डिंग मैंने M P D M U G official email I D है, वहाँ पे मैंने मेल किया था, तो वहाँ से ये रिप्लाई आया कि हाँ, mop up round के mop up round में जब ये रजिस्ट्रेशन लिंक ओपन हो जाएगा तब वहाँ पर जाके आप एडिट कर सकते हो। उसका जो स्क्रीनशॉट आप स्क्रीन पर देख सकते हो।
अगर किसी स्टूडेंट ने एडमिशन कैंसिल कर दिया है फर्स्ट राउंड में तो क्या वो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है क्या एडमिशन कैंसिल करने के बाद?
हाँ, अगर किसी स्टूडेंट ने जैसे फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया है और फर्स्ट राउंड में उसको कॉलेज अलर्ट हुआ है और वो रिजाइन दे देता है या एडमिशन कैंसिल कराता है, तो क्या वो सेकेंड राउंड या मॉपअप मतलब फर्दर किसी भी राउंड में वो एलिजिबल है? तो इसका आंसर है नहीं। तो अगर आप किसी भी टाइम रिजाइन दे देते हैं या सीट कैंसिल करा देते हैं तो आप आगे फर्दर किसी भी राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है। Next question.
Next question ये है कि स्कॉलरशिप ले रहे बच्चे, बहुत सारे बच्चे जो स्कॉलरशिप के थ्रू एडमिशन लेते हैं, तो क्या उनको फर्स्ट ईयर की फ़ी पे करनी पड़ती है खुद ही पहले?
तो हाँ, ये भी बहुत सारे लोगों के मन में डाउट है। तो देखो, जब आप स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होते हो, कॉलेज वाले वेरीफाई करते हैं, फिर आप अप्लाई करते हो, तो आपके मन में ये डाउट है कि स्कॉलरशिप तो बाद में आएगी, तो पहले क्या हमें खुद से पे करनी होती है पे? तो नहीं है। हाँ, लेकिन ये है, जैसे ही आपके अकाउंट में स्कॉलरशिप अकाउंट ट्रांसफ़र कर दिया जाता है गवर्नमेंट द्वारा, तो फिर तुरंत आपको कॉलेज के अकाउंट में ट्रांसफ़र करना होता है। अगर नहीं करते फिर कॉलेज वाले आपके साथ थोड़ा वो मिसबिहेव कर सकते हैं, तो इससे आप टेंशन फ्री रहे।
राइट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि आईटीआर जो है तो वो क्या सभी को के लिए कॉमन है, सबको देना पड़ता है, सबको दिखाना पड़ेगा आईटीआर, या कि कुछ ही स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको आईटीआर की ज़रूरत पड़ेगी?
हाँ, तो इस चीज़ के लेके भी बहुत सारे लोग डाउट में हैं और टेंशन में भी है कि आईटीआर हमें भी देना है क्या। देखो, आईटीआर का मतलब ये होता है इनकम टैक्स रिटर्न, मतलब जो लोग टैक्स पे कर रहे हैं, जो टैक्स पेयर है, सिर्फ उन्हीं के लिए है, ठीक है। जो लोग टैक्स में नहीं करते हैं तो वो नहीं देना। तो वहाँ पे आप बता सकते हो कि मैं टैक्स में नहीं करता हूँ, तो उन, उनको ये मतलब ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है उनको।
और आखिर में एक गलती है जो कि मोस्ट कॉमन गलती है, वो सभी लोग कर लेते हैं, लेकिन ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, और वो गलती क्या है ये बताएंगे प्रबल।
हाँ ठीक है, तो इसके ऊपर भी बहुत सारे मैं देखता हूँ कुछ कुछ यूट्यूबर से ये बता देते हैं, तो वो देखो वो ऐसा नहीं बताना चाहिए उनको भी। आ, तो देखो इसके एक मेन कॉमन मिस्टेक क्या है, तो आपने फर्स्ट राउंड में भी किया है, उसके चक्कर में कोई कई लोगों का कॉलेज जो उनके मार्क्स अच्छे मार्क्स है फिर भी वो जो डिज़र्व जो कॉलेज वो डिज़र्व करते हैं वो कॉलेज उनको नहीं मिलता है, ठीक है। तो कुछ लोग यही बताते हैं कि ये जो आपको लिमिटेड choice filling करनी चाहिए, मतलब जो कॉलेज आपको मिलता है, मतलब जैसे आपको इस कॉलेज मिलने का चांसेस है, जैसे मान लो किसी को सागर मिलने का चांसेस है, बी ठीक है, बी एम सी सागर मिलने का चांसेस है, तो बी एम सी सागर एक दो कॉलेज और डाल दो, आप सारे कॉलेज नहीं डालोगे, सारे कॉलेज डालोगे तो आपके सीट मिलने का चांसेस है वो कम हो जाते हैं। तो ये सरासर गलत है। आप जितने भी कॉलेज है mp में, अगर mp के काउंसलिंग कर रहे हो आप, अगर मान लो पच्चीस तीस कॉलेज है, ठीक है, तो तीस कॉलेज डाल सकते हो आप, उसमें कोई इशू नहीं है भाई। वहाँ पे ए आई ए आई बैठा हुआ है, ठीक है, कंप्यूटर बैठा है, ये वो ऑटोमेटिक होता है। अगर आपका रैंक सही है, अगर आप जिस रैंक पे जो, जो डिजर्व करेंगे वही कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन ये होता है कई बार कई बार लोग क्या करते हैं कि उनको लगता है, जैसे मान लो किसी को लगता है, जैसे किसी को चार सौ सत्तर मार्क्स है, मान लो प्राइवेट की बात करता हूँ मैं, ठीक है, तो उनको लगता है कि मुझे आर के डी मिल सकता है, तो वो क्या करेगा, सीधे आर के डी को ऊपर रखेगा, रख रहा है, और क्या कर रहा है, नीचे एल एन सी टी वगैरह, आर के डी फिर एल एन सी टी फिर सुखसागर ये डाल दे रहा है, है ना। तो कई बार क्या होता है कि हम जो सोचते हैं तो वो आर्किटेक्ट की वजह से बजाय वो एल एन सी टी इंदौर उसको मिल सकता था, मान के चलो, लेकिन उसने एल एन सी टी इंदौर नहीं डाला choice filling में, तो इस केस में क्या होगा, उसको आर्किटेक्ट मिल जाएगा या उस नीचे जो कॉलेज डाला है उसने वो मिल जाएगा। तो आपको यही गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अगर हाँ आपने मन में ठान लिया है कि मुझे यही कॉलेज चाहिए, ठीक है, तो आप सिर्फ उस वही कलर डाल सकते हो ऊपर, सबसे ऊपर, है ना। अगर आपका ऐसा है कि मेरे जो मार्क्स आए हैं उस मार्क्स के अकॉर्डिंग जो मुझे बेस्ट कॉलेज मिल सकता है वो कॉलेज डालूंगा मैं, तो मेरा जो एक मैंने वीडियो बनाया था उसमें प्रेफरेंस लिस्ट डाला हुआ है, मतलब उस लिस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो, ठीक है। फिर उससे क्या होगा, भले ही मान लीजिए आपके नाम मार्क्स मान लीजिए चार सौ सत्तर चार सौ साठ है और आपको मान लो एकदम जो नया मेडिकल कॉलेज है R K M C Ramakrishna medical college, तो वो भी आपको अलर्ट हो जाएगा। अगर आप उसको एकदम लास्ट में डालते हैं तो भी वो आपको अलर्ट हो जाएगा, अगर आप उसके लिए मतलब आपका रैंक उस लायक है तो, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं है, ये बिल्कुल आप दिमाग से निकाल दो कि हम सारे कॉलेज डालेंगे तो मुझे कॉलेज अलर्ट नहीं होगा, ठीक है। आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग, आपके जो आपका जो रैंक है, आपकी रैंक है, उसके अकॉर्डिंग आपको कॉलेज अलर्ट हो जाएगा। तो हाँ, और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज लेना चाहते हैं, आप प्राइवेट कॉलेज नहीं लेना आपको, आप किसी स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं है, तो आप प्राइवेट कॉलेज बिल्कुल मत डालना choice filling में, ठीक है। तो सिर्फ ओनली गवर्नमेंट कॉलेज डालना। हाँ, अगर आपका ऐसा है आप बॉर्डर लाइन में हैं, अगर गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता इनकेस आपको और आप प्राइवेट कॉलेज भी लेना चाहते हैं जैसे अरबिंदो, आरडी चिराई वगैरह, और तो आप ज़रूर डाल सकते हो। लेकिन ऐसा मत करना कि हमें प्राइवेट कॉलेज बिल्कुल नहीं लेना है और फिर भी आप डाल लो, तो ये मत डालना। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, Choice filling के दौरान आप ध्यान रखना, कई सारे कॉलेज है जिनमें BDS कोर्सेज भी है और नाम भी सेम होते हैं। तो अपन क्या करते हैं, जल्दीबाजी में ध्यान नहीं देते कि BDS डाल रहा है कि MBBS डाल रहा है। तो उस टाइम भी आपको क्या करना है कि वह अच्छी ध्यान से देना। अगर BDS कॉलेज आपको नहीं लेना, बिल्कुल नहीं लेना, तो BDS डालना ही नहीं है, सिर्फ MBBS डालना है। हाँ, अगर आपका मन है कि भाई अगर हमें गवर्नमेंट MBBS नहीं मिल रहा है तो हम अगर BDS ले सकते हैं, तो उस केस में आप डाल सकते हो नीचे, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सब सारी कॉमन जो मिस्टेक्स है तो मैंने और पुनीत ने बताया आपको, है ना। फिर भी अगर कोई डाउट है आपको तो कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। कई बार क्या होता है, हम लोग क्या है सुबह से कॉलेज शाम तक कॉलेज में बिजी रहते हैं तो कमेंट सेक्शन के आंसर नहीं दे पाते हैं। तो उस केस में आप या तो इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो या तो आप Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है वहाँ पे आप विजिट करके वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और भी कोई डाउट हो तो यहाँ पे पूछ सकते हो आप, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सबको पता चले इस वीडियो के बारे में, ठीक है। और जो जो कॉमन मिस्टेक्स है वो ना करे लोग, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.